आज मैं बनाने वाले हैं जीरा चामल जिसके लिए हमें बड़ी पतीली या कड़ाई जो भी आप ले ले लें इसके अंदर मैं आदा कप के करीब ओल दालूंगी तकरीब हम चामल बना रहे हैं दो कप जिनको मैंने भीगो के आदे गंटे के लिए रख दिया है फ्लेम को हमने आप लेना है तो आप दो आप लिए थोड़ा सा कर दो जाए बहुत मज़ेदा जीरे वाले चामल बनने वाले हैं यह आप चाहें ऐसे खाले यह चाहें डाल के साथ जिसके भी साथ चाहें आप इनको सर्फ कर सकते हैं ते देखे आप गरम हो गया है अब मैं एक टीस्पुन जीरे डालेंगे आप सा में चाहें से जीरे जाओं बनार के खिला सकते हैं बच्चों के तोस प्रश्वजा है इसमेंगे बला आप उसमे olsun प्रणागी, एक और यह आदा, तक्रिबन एक एवर स्पून में तक्रिबन एक एवर स्पून में नमक देया है, अब हमने थोड़ा से इसको जीरे पूर कर लेना है, कि यह हलका सब्सकी बहुत प्यारी से स्मेल आने लग जाएगी, इसके बाद हम इसमें सावल अट करेंगे, मेरी वीडियो को फस्टाइम देख रहे हैं, चैनल पर पहली दफ़ा है, वो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजेए, और मेरी रेसिपी लाजमी ट्राइ करिए, और मुझे कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा कि आप लोग को मेरी रेसिपी कैसी लगी है, मु मैं चाहती हूं कि आप उसका मुझे रेस्पॉंस थाकि मुझे भी खुशी हो कि जो मेरी वीडियो देख रहे हैं, उन लोग को अच्छे लग रहे हैं, मेरी रेसिपी लग रहे हैं, इस टाइम पर हमने फ्रेम को बिल्कुल लो कर देना है, क्योंकि हम चामल इसमें एट करे मेरी आप देने के लिए घ्रेम को मैंने भीग अज़ गंटे के लिए भीगो दिया था, इसके बाद यह तना हो, अब आगे मेरी बावी को अच्छी करना सांगे, इसको रुटे है ने थैक, अब देख रिपकलाई मेरी को अथी जाके हूंकि अ व्छी प्यारी सीप्र श्मे आप लोग भी बनायएगा और मुझे बताइएगा कि आप लोग को मेरी रेसिपी कैसी लगी है। आप लोग भी बनाने मसूर की मॉह की डाल, काली डाल, चने की डालो उसके साथ यह बहुत अच्छा लगते हैं। आलू का सालन मनाव उसके साथ भी बहुत अच्छे लगते हैं बहुत जबर्दस लगते हैं अब मैं इसमें तक्रीबन एक लिटर के करीप पानी है यह मैं आट करूंगी एक प्रॉन कोर्ण तक तक दोगभाएं देव साथ दो पानी है और यह कैसे में पूंगी ते लीटर समय क्षार्थ सथा सॉल्ट यह जलीए भील्ड पानी चाहएं दोच्छी आपकंटेशगों पानी कोई सफ़ाइं। उससे आपके चामब ना कभी धेंगे ना कभी खरआब होंगे और बहुत जबरदस क्छिले खिले उसकी क्या है कि हमने चामब से 20 इंच तो इससे प्रीम बहुत ब्रेस्ट बने वाले हैं अगर आप ये बारी एक टेप है बहुत चोटी सी एक टेप है हर कोई नहीं चीज को बताता है लेकिन मैं आप लोग के साथ अपनी हर चोटी चोटी टेप्स हर आइडिया शेयर करूंगी और आप लोग इसी बिल्कुल में स्किप करें बगार पूरी इसी रेसिपी से हर चीज अब हमने इसका फ्लेम जो है वह हाई कर देना बहुत ज्यादा हाई नहीं करना है और फिर हम इस धुट ढग देंगे अब देखें वियर्स हमारे जो चामल है इनमें अच्छी तरह से अबाल आ गया है अब हम इसको पकने देंगे ताकि इसमें अबाल आ जाए जाए तो बाल आ गया है अब हमें इसको पकने देंगे यह देखें वियर्स हमारे जो थे इनका पाने बिल्कुल अच्छी तरह इनमें ज़र्ज वो चुका है अब आप देख सकते हैं चामल अभी भी हमारे बिल्कुल खिले-खिले हैं इस स्टेज पर हमने अपने चामलों को लगाना प्रक्रीकों गर्ज भी प्रेआ पाने लगाले हैं अद्ग अधा नेका के नहीं रिखावाई देना इसके चामलों को देना था के आप देंगे। पांच के आपश मुणा है। शेचेज़ गिल्कूल रड़ी हैं। यह देखियों कि आपके की पीचानवल रड़ी हैं। और मैं अब इनको यम्मी मज़दार जीरे वाले आपको सर्फ करके दिखाती हमारा एक एक चामल कैसा खिला खिला हमारा वाइट चामल बने इसको आप डाल के साथ सर्फ करें इसको अगर आप ऐसे ही खाएंगे तो यह ऐसे भी बहुत यम्मी लगते हैं और फ्लेम को हमने अपने आफ कर दोना है यह देखें यह मज़दार हमारे जीरे बारे राइस लाजमी ट्राइब करियेगा और मुझे कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएब यह देखें कितने मज़दार लग रहे हैंगे यह देखेंगे विर्स यह देखेंगे राइस बहुत यह देखेंगे अपने जीरे बारे शाल्मी ट्राइब कर दोना हैं खाता है बहुत यह देखेंगे बहुत जिए बहुत अच्छी लगती आई और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा जरूर और मेरे वीडियो को लाइक करिएगा दौाओं में याद रखिएगा अल्ला हफ़िए निवे अर्स देखिए यह जीरे बाले चामल है इसको मैं सर्फ कर रहे हूं काली डाल के साथ और पापड और अचार के साथ सर्फ करूं मैंने और लाज़ी मुझे कमेंट्स करके जरूर बताईएगा आप लोको मेरी रसीपि कैसी लेगी और इसको पापडों के साथ अचार के साथ खाएं बहुत यम्मी और मज़िदार लगती है नहीं ख्याल रखेगा लाफ़ेगा लाफ़ेज करने लाफ़ेक झेएगा ग्तला के साथ और लै यमी और ले खाएं साथ यम्मी ऊहीं करने है लाफ़ेगा लाफ़ें और लोšचे हो एंग टा हैं साथा बहुत अचार जाहीं बहुत सो एंपते अजाम करूंश ींवाल